Hi everyone, how are you all? I hope you are doing well. I am with you Priya and welcome to Bayo Learning Point. So guys, अब हम लोग 23 में आ चुके हैं और कैसा रहा आप लोगों का न्यू ईयर और जो भी आप लोगों ने सोचा है किस तरीके से न्यू ईयर में चीज़ें करेंगे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन आज का ये है कि C S I R H R D G कब NOTIFICATION रिलीज़ करने वाला है regarding next CSIR UGC NET examination. So guys, मैंने प्रीवियसली एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने ये शो किया था कि उन्होंने मेल में क्या रिस्पॉन्स किया और तो उनके अकॉर्डिंग जो एग्जामिनेशन है CSIR UGC NET DECEMBER 2022 का एग्जामिनेशन वो कंडक्ट करने वाले हैं अप्रैल 2023 में। तो उसका NOTIFICATION ऑफिशियल कब वो लोग टेंटेटिवली रिलीज़ करेंगे, हम इस पे बात करेंगे आपसे। और बात करने का एक और रीज़न ये है कि बहुत सारे लोग डेस्परेटली वेट कर रहे हैं। और दूसरी चीज़, यदि मैं ऐसे नॉर्मली कह दूँ कि NOTIFICATION जो है वो उस डेट को रिलीज़ होगी, एक नॉर्मल सा पोस्ट कर देती तो भी बातें वहाँ भी ख़त्म हो सकती थी। बट चीज़ों को जैसा कि मैं रिप्रेजेंट करती हूँ, रिलेट करके स्टोरी बना के, लाइक इस तरीके से चीज़ें हैं तो इस तरीके से चीज़ें होंगी, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें ऑथेंटिक लगती है, अदरवाइज़ कोई भी आके कुछ भी चीज़ें कह दे। तो जैसा कि उन्होंने कहा जो एग्ज़ामिनेशन है वो अप्रैल 2023 में वो लोग कंडक्ट करवाने वाले हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एग्ज़ामिनेशन कोई सा भी हो, जब फॉर्म फिलिंग का टाइम ड्यूरेशन रहता है वो हार्डली जो है वो वन मंथ का रहता है। थर्टी डेज़ में आप लोग फॉर्म फिलिंग करिए, इसके बाद वो लोग करेक्शन विंडो ओपन करते हैं। जो भी जिस तरीके से एनटीए का प्रावधान है उसके अकॉर्डिंग मैं चीज़ें यहाँ पे आपसे कह रही हूँ। देन आप लोग करेक्ट कर सकते हैं फॉर्म एंड आफ्टर दैट उस चीज़ को सबमिट किया जाता है। और एक आपके पास जो है एग्ज़ाम कैलेंडर टाइप का वो लोग डेट बताते हैं कि आपका एग्ज़ाम इस डेट को है। हालाँकि जब से CSIR जो है वो ऑनलाइन मोड में आया है तो शिफ्ट वाइज एग्ज़ाम होने लगा है, डिफरेंट शिफ्ट्स मतलब थ्री डेज़ में कंडक्ट होता है एग्जामिनेशन। जो हमारे लाइफ साइंस का पेपर की मैं बात करूँ तो वो दो शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं और एक अकॉर्डिंगली जो है वो डेट वे डिसाइड होता है और बीच में जो भी हॉलीडेज़ या जो भी चीज़ें हैं वो ऐड है या नहीं। तो अभी हम लोग जनवरी में इन किए हैं और यदि हम इस तरीके से देखें तो हमारे पास थ्री मंथ्स का टाइम है, जनवरी फरवरी मार्च। यदि मैं इस तरह से एक्सपेक्ट करूँ कि फर्स्ट सेकेंड वीक में यदि वो कंडक्ट कर रहे हैं तो, और जैसा कि उन्होंने कुछ जो है वो क्लियर नहीं किया और अब क्लियर करने के लिए उन्हें ये करना है CSIR HRDG के ट्विटर हैंडल पे या NOTIFICATION जो मैं आपको वेबसाइट शो कर रही हूँ इस वेबसाइट पे ये जो नोटिस वाला सेक्शन है, यहाँ पे आपको चीज़ें जो है वो देखने को मिल सकती हैं न्यूज़ वाले सेक्शन में। तो उसमें उन्हें ये शो करना है कि हम जो है वो एग्ज़ामिनेशन फलाने फलाने डेट पे कंडक्ट करने वाले हैं, जैसा कि आपको यूजीसी नेट के NOTIFICATION में दिखा और ये ये चीज़ें रहेंगी। तो उसके लिए जो है CSIR का यूजी सॉरी एनटीए के साथ एक जो भी हाई लेवल की मीटिंग होती है, जो चीज़ें होती है रिगार्डिंग जो डेट उनके पास अवेलेबल है, उसके बाद ही वो NOTIFICATION रिलीज़ करेंगे। सो हार्डली वो टू मंथ्स पहले भी यदि NOTIFICATION रिलीज़ करते हैं तो कोई चीज़ें बहुत बड़ी इशू नहीं हो जाएगी, क्योंकि अभी जो लोग मेल कर रहे हैं उनको लोग सेम रिप्लाई भेज रहे हैं। जितने भी लोग मेल कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों का उन्होंने रिप्लाई किया कि हम अप्रैल में कंडक्ट करने वाले हैं। तो एक तरीके का उनका ऑफिशियल जो है वो चीज़ें हो ही चुकी है। बस एक बार और इस चीज़ को उन्हें क्लियर करके विथ डेट डालना है। तो आई होप इस मंथ में वो ये चीज़ें क्लियर कर दे। अब इस मंथ में ये आज कर दे कल कर दे, ऐसा कोई चीज़ नहीं है। अब जब वो उन्होंने कह दिया अप्रैल तो रिलैक्स रहेंगे बच्चे, क्योंकि चार महीने का समय बहुत ज़्यादा होता है, थ्री टू फोर मंथ्स का टाइम। और टू मंथ्स पहले भी यदि NOTIFICATION किसी एग्जामिनेशन के लिए रिलीज़ किया जाता है तो वो एग्ज़ाम ईजिली कंडक्ट हो जाता है, फॉर्म फिलिंग से लेके जो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने तक का प्रोसेस होता है वो सब ईजिली, क्योंकि अब तो ऐसा होने लगा है कि एग्ज़ाम से दो दिन पहले एडमिट कार्ड आता है, उससे पहले आपको एडवांस सिटी जो भी इंटीमेशन की चीज़ें बता दी जाती है। तो इसलिए आप लोग इस चीज़ पे कि NOTIFICATION कब रिलीज़ हो, हो, होने वाला है तो आप लोग रिलैक्स रहिए और प्रिपरेशन उस वे में करिए कि आने वाले अप्रैल को क्लियर कर ले, क्योंकि जून 2022 का एग्जामिनेशन पता नहीं सितंबर में जाके होगा और फिर वही सेशन जो है वो डिस्टर्ब होती जाएँगी। सो यही सही रहेगा कि आप चीज़ें को अच्छे से कर ले। और अब मेरे को नहीं लगता है कि यदि जून अप्रैल में एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है तो सितंबर में भी कंडक्ट हो पाएगा, उससे भी लेट होने वाली है चीज़ें, तो साइकिल पूरी तरीके से डिस्टर्ब होने वाली है। So wish you all the very best guys for the preparation और जम के लग जाइए, इस बार क्लियर करके जाना है। जितने लोग लगे हुए हैं एक अपने जोश के साथ, उसको आपको बरकरार रखना है उसी डायरेक्शन में। So stay connected with Bayo Learning Point. कोई भी परेशानी आपको आती है रिगार्डिंग दिस फील्ड तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम आईडी भी मेरा दिया हुआ है, वहाँ से भी आप जाके मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you guys.